हाई पूरीज पूजा वेज हाउस में आप सब कर सोगते आज हम बनाएंगे स्ट्री स्ट्राइल स्वीट कॉन वो भी एकदम अलग से अंदाद में तो चले बनाना करते हैं स्टार्ट इसके लिए हमें चाहिए एक स्वीट कॉन यह मिने इसके दाने निकाल लिए नमक आदा टीस्पून और दो पिंच लालमेच और एक कटोरी पानी तो सबसे पहले हम कड़ाई को गरन कर लेंगे और उसमें हम डालेंगे घर का बना घृ एकदम थोड़ा से घृ डालना है इसमें आधा टीस्पून लगबग यह में ने आधा टीस्पून घी डाल दिया अब गईकोगा अच्छे से गरम होने देंगे हम अब उसमें हम डालेंगे स्वीट कॉन स्वीट कॉन डालने के बाद हम उसमें डालेंगे नमक नमक डालने के बाद हम डालेंगे दो पिंच लाल मेच और एक कटोरी पानी पानी डालने के बाद इसे अच्छे से हम उबालाने देंगे और उबालाने तक हमें इसे हिलाना है उबाल आने तक इसा ही हिलाना है हमें से अब हमारा उबाल आ चुका है देखो एक उबाल आने के बाद हम इसे अच्चे सी हिलाएंगे और हमारा उबाल अच्चे से आ गया है अब अब इस पर हम 10 मिनिट के लिए ढखकन रखके पक पकने देंगे दस मिनिट होने के बाद देखिए हमारे एक दम से स्वीट कॉन रेड़ी हो गए अब इसमें से थोड़ा सा पानी रहे गया है हमारा तो इसे एक बार हम दो से चार से मिनिट के लिए अच्चे से डखकन रखके पकने देंगे में देखिए हमारे अच्चे से स्टीट स्टायल शीट कॉन रेड़ी हो गए एक दम नरम नरम जो हमें ख़वी भी खाने का दिल कर सकता है आप इसे चाही तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं उपर से देखे हमारे कितने स्ट्रीट स्टाइल मैंने इसे छोटे-छोटे से कप में डाला है बिल्कूल स्ट्रीट का अंदाज होगा इसके खाने के बाद सब को पसंद आएंगे आपका मेरी रेसिपी कैसे लेगे मु स्ट्रीट करें आपका अंदाज होगा है आपका से लेगे मुाणे झाँ शूल को को एर है विल्कूल सेंगे प्साराइज मुल्टे ले बाद से लेगे मुला आपका जए विल्कूल से खाने कितने से बाला है